करनाल से बड़ी खबर हम दर्शकों को बता दें, एटीएम में कैश लोडिंग के दौरान गड़बड़ी का ये पूरा मामला सामने आया। कैश लोड करने के दौरान कुछ पैसे उड़ा लिए गए। कैश लोडिंग करने वाले कर्मचारियों पर ही देखिए यहाँ पर आरोप लगा है। पुलिस ने चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों के पास से 40 लाख रुपए बरामद भी कर लिए गए हैं। तो करनाल का ये पूरा मामला, हिमांशु हमारे साथ बने हुए हैं ज्यादा जानकारी के लिए। देखिए हिमांशु, एटीएम में जो कैश लोडिंग की जाती है उसका आरोप इन्हीं लोगों पर लगा है। यहाँ पर जो कैश लोड करते हैं, एक बड़ा सवाल यहाँ पर देखिए, जो रखवाली करते हैं वही चोर बन बैठे।
देखिए, पूरा मामला मैं समझाना चाहूंगा। करीब 12 नवंबर दिवाली के आसपास का ये पूरा मामला है। विजय नाम का एक व्यक्ति जिसके ऊपर जिम्मेदारी थी कि करनाल के अलग-अलग 33 एटीएम है जहां पर पैसे डालने हैं।
जी।
सीएमएस सिस्टम के तहत ये पैसे डाले जाते हैं। लगातार पिछले 13-14 साल से विजय काम कर रहा था, लेकिन उसके मन में कुछ लालच आता है और करीब 86 लाख रुपए से ज्यादा की रकम का वो गबन कर देता है। वो पैसे एटीएम में डालता ही नहीं है। इस बात की सूचना जब यहां सीएमएस सिस्टम के मैनेजर तक पहुंचती है कि पैसे एटीएम में कम डले हैं, इसके पीछे की वजह क्या है, तो ऑडिट किया जाता है अलग-अलग 5 एटीएम का और वहां पर पैसे कम पाए जाते हैं, करीब 86 लाख रुपए कम पाए जाते हैं। विजय से संपर्क किया जाता है, विजय से संपर्क होता नहीं है, विजय फरार चल रहा है, पैसे विजय के पास हैं।
जी।
शुरुआती तौर पर जो मैनेजर को पता चला, आ, मामला जो है सिटी थाने में दर्ज हुआ। उसके बाद ये पूरे मामले की जो जांच है वो सीआईए को सौंप दी जाती है। सीआईए 2 पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रही थी, लगातार इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ रही थी, लेकिन अब इस मामले में 4 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। विजय अभी भी फरार है और शुरुआती तौर पर जो जानकारी मिली है कि विजय विदेश फरार हो गया है। वो डोंकी के माध्यम से यूएसए जाना चाहता है, विदेश में जाना चाहता है और उसने चालीस एक लाख रुपए, छियालीस एक लाख रुपए किसी को दे भी दिए हैं। अब इस मामले में विजय के जो पिता हैं वो गिरफ्तार हुए हैं, कुछ पैसे उनके पास पड़े थे। विजय के चाचा गिरफ्तार हुए हैं जो मुख्य आरोपी हैं, कुछ पैसे उनके पास थे। विजय के मौसा गिरफ्तार हुए हैं और विजय का एक साथी गिरफ्तार हुआ है और इन चारों के पास से 40 लाख रुपए बरामद कर लिए गए हैं।
यानी कि हिमांशु, विजय पूरा मास्टरमाइंड है, इस पूरे गड़बड़ झाले का मास्टरमाइंड विजय ही है। अच्छा देखिए, जो पुलिस ने चार लोगों को गिरफ्तार किया है वो कहां से संबंध रखते हैं, कहां के ये लोग रहने वाले हैं?
करनाल और उसके आसपास के ही रहने वाले हैं, कोई काछवा का रहने वाला है, करनाल जिले से ही वो संबंध रखते हैं, क्योंकि मुख्य आरोपी विजय ही है और उसने पैसे छुपाए अपने रिश्तेदारों के पास, अपने चाचा के पास, अपने मौसा के पास।
जी
कुछ पैसे उसने अपने एक साथी को दे दिए, कुछ पैसे उसने अपने घर पर रख लिए और कुछ पैसे वो जो इलीगल माध्यम से, डोंकी के माध्यम से विदेश जाना चाहता है उस एजेंट को भी दे दिए।
जी
तो पूरी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और लगातार उन एजेंट और उन डोंकर्स के संपर्क में भी सीआईए की टीमें हैं जिनके माध्यम से वो विदेश जाना चाहता है।
जी
यानी कि आधा रास्ता वो पहुंच चुका है, विदेश में ही है अभी भी, किस जगह पर है ये लोकेशन क्लियर नहीं हो पाई है, लेकिन उसका पहुंचने का जो मकसद है वो यूएसए है, वो भी इलीगल माध्यम से। तो लगातार संपर्क किया जा रहा है, एजेंट डोंकर्स के संपर्क में है सीआईए की टीमें।
जी ठीक है।